हेलो गाइस, क्या हाल चाल, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pacific Accounts में। आज हम कर रहे हैं chapter 6 accounting for company issue of shares के क्वेश्चन नंबर 87, 88, 89, 90, 91 एंड 92। क्वेश्चन नंबर 86 तक हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन देखना है तो जाके देख सकते हो इस चैप्टर की प्लेलिस्ट से। प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। कोई भी क्वेरी होती है ज्वाइन कर सकते हो आप हमारा Telegram group Pacific accounts, link video के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। इस ग्रुप का भी वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के पास, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट कर दो। तो देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87। क्या गिवन है क्वेश्चन के अंदर देखो, XYZ Limited has an authorized capital of rupees 4 lakh divided into the shares of rupees 20 each. कितने की कैपिटल है इसकी? 4 लाख रुपीस की। एक शेयर कितने का? 20 रुपए का। तो कितने शेयर्स हो गए इसके पास? 20,000 शेयर्स। कितने शेयर्स हुए? 20,000 shares. The whole of which is issued and subscribed at a premium of 2 per share. मतलब 20 का शेयर 2 रुपए प्रीमियम पे इशू किया तो कितनी वैल्यू बनी इसकी? 22 complete value. Application and allotment पे मंगाए 10 रुपए, फर्स्ट कॉल के ऊपर मंगाए 4 रुपए इंक्लूडिंग प्रीमियम। अगर ये इंक्लूडिंग प्रीमियम है तो कैपिटल की वैल्यू इसके अंदर 2 रुपए, प्रीमियम की वैल्यू 2 रुपए, 4 रुपए है ना टोटल। अच्छा, बैलेंस मंगाया इसने एज एंड when required, तो बैलेंस कितना आएगा फाइनल कॉल के ऊपर? 10 प्लस 4 कितना हो गया? 14, 14 हो गया, 22 टोटल वैल्यू है, 14 हमने कॉल कर लिया, बैलेंस कितना बचा? 8 रुपए। तो balance as and when required कितना होगा? 8 रुपीज होगा। The company made both the calls, the application and allotment money was duly received, but a shareholder holding 2000 share failed to pay both the calls. उसने किसी भी कॉल का पैसा नहीं दिया, उसके शेयर्स फॉरफिट हो गए और बाद में हमने रीइश्यू कर दिया 14 में fully paid up. Fully paid value कितनी है शेयर्स की? 20 रुपए। 20 रुपए का शेयर रीइश्यू कर दिया 14 में। हमें करना क्या, जर्नल एंट्रीज पास करनी है फॉर द अबव। तो फर्स्ट एंट्री क्या आएगी अपने पास? Bank account debit, bank account debit to share application and allotment account, क्योंकि एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट का पैसा हमने एक साथ मंगाया है। कितने शेयर्स है अपने पास? 20,000 शेयर्स, और पर शेयर कितना आ रहा है एप्लीकेशन अलॉटमेंट पे? 10 रुपए। सो 20,000 इंटू 10 कितनी अमाउंट आएगी? 2 लाख रुपए की। उसके बाद second entry, share application and allotment debit to share capital account, 2 lakh रुपए, कोई एरियर कोई एडवांस कुछ नहीं है यहाँ पे। थर्ड एंट्री, अब हमने क्या किया, फर्स्ट कॉल किया और फर्स्ट कॉल की अमाउंट कितनी? 4 रुपए इंक्लूडिंग प्रीमियम ऑफ 2 रुपी। तो एंट्री क्या बनेगी? Share first call debit to share capital account and to securities premium account.
20,000 शेयर्स के ऊपर अमाउंट मंगानी है, 2 रुपए अपने पास कैपिटल के, 2 रुपए प्रीमियम के, और टोटल कितना आएगा अपने पास 4 रुपी। सो कितना आ जाएगा यहाँ पे 80,000, 40,000 एंड 40,000, 20,000 इंटू 2। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी bank account debit to share first call account, bank account debit to share first call account. कितनी अमाउंट आएगी देखो, एरियर कितने शेयर्स के ऊपर हुआ, 2000 शेयर्स के ऊपर, 2000 इंटू 4 कितना एरियर हो जाएगा अपने पास 8000 का। अमाउंट आनी कितनी है 80,000, 80,000 की अमाउंट आनी है, 8,000 का एरियर हो गया। सो 80,000 माइनस 8,000 कितनी अमाउंट आएगी भाई अपने पास, 72,000 की अमाउंट आएगी। कितनी अमाउंट आ जाएगी 72,000 की, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री करेंगे अब हम share final call debit to share capital account, share final call debit to share capital account. कितने शेयर है 20,000 शेयर्स, और कितना कॉल करेंगे ये हमने यहाँ पे लिख दिया, कितना आएगा अपने पास 8 रुपी। बैलेंस अमाउंट कितना है 8 रुपी का, तो कितना हो जाएगा 1,60,000 एंड 1,60,000। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी अपने पास bank account debit to share final call, to share final call account. अब कितना एरियर होगा इन 2000 शेयर्स के ऊपर, फाइनल कॉल के 8 रुपए इसने नहीं दिया, मतलब 16,000 का एरियर हो जाएगा। तो अमाउंट आनी कितनी है 1,60,000, एरियर कितना हो गया 16,000 का, तो अमाउंट कितनी हो जाएगी 1,44,000, 1,44,000। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट। अब सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट हो गया या नहीं, देखो प्रीमियम कहाँ है अपने पास कॉल के ऊपर, तो इसने क्या कॉल का पैसा दिया नहीं दिया, मतलब इसने सिक्योरिटी प्रीमियम का पैसा भी नहीं दिया, तो सिक्योरिटी प्रीमियम को हम क्या करेंगे डेबिट करेंगे, to share first call and to share final call and to share forfeiture account. जो भी पैसा आया उसे कहां ट्रांसफर कर देंगे फॉरफीचर के अंदर। 2000 शेयर्स फॉरफिट करने, 20 का एक शेयर मतलब कि 40,000, 2000 शेयर्स फॉरफिट करने, 2 रुपए प्रीमियम के इसने पे नहीं किए 4,000, 2000 इंटू 4 रुपए इसने कहा नहीं दिए फर्स्ट एंड फाइनल कॉल के, सॉरी फर्स्ट कॉल के, कितने हो गए अमाउंट अपने पास 8,000 की। 2000 इंटू 8 इसने फाइनल कॉल के कितने नहीं दिए 16,000, और जो बैलेंस आएगा वो कहाँ लिख देंगे हम अपने पास शेयर फॉरफीचर में, तो ये हो जाएगा 44,000 माइनस एटीन था, सॉरी 8,000 एंड 16,000, तो बैलेंस कितना बचा 36,000 कहाँ चला गया शेयर फॉरफीचर के अंदर। ये मेरे को गलत क्यों लग रहा है, एक मिनट, 44,000 माइनस 8,000 माइनस 16,000, 20,000 आएगा, ये गलती है। कितनी अमाउंट आएगी यहाँ पे 20,000 की अमाउंट आएगी, जिसको हम कहाँ लिखेंगे शेयर फॉरफीचर के अंदर।
नेक्स्ट एंट्री करेंगे, अब हम शेयर्स को रीइश्यू करेंगे। रीइश्यू कैसे करने, सारे के सारे शेयर्स रीइश्यू कर देने 14 रुपी के according fully paid. Fully paid value कितना है, 20 रुपी का, तो एंट्री आ जाएगी bank account debit, share forfeiture debit to share capital account. 2000 into 20 कितना हो जाएगा, 40,000। 2000 इंटू 14 28,000। 2000 इंटू 6 कितना हो जाएगा अपने पास, 12,000। डिस्काउंट की वैल्यू जिसे हम कहां लिखेंगे, फॉरफीचर में। भाई 20 का शेयर था, 40,000 वैल्यू हुई थी, 20 का शेयर रीइश्यू किया 14 में, तो 6 रुपए कहां जाएंगे अपने पास, फॉरफीचर के अंदर। नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी अब share forfeiture account debit to capital reserve. तो कैपिटल रिजर्व में कितना जाएगा, 20,000 माइनस 12,000 कितना जाएगा कैपिटल रिजर्व के अंदर, 8,000। डायरेक्ट माइनस क्यों किया, क्योंकि सारे शेयर्स ही रीइश्यू हो गए। क्लियर है, ठीक है। तो ये अपने पास आंसर हुआ इस क्वेश्चन का। कंप्लीट तो शो नहीं कर सकते, अगर करना ही है तो लो भाई। तो ये कुछ आंसर दिख रहा है आपको, ठीक है। Q87 कंप्लीट हुआ। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 88 के ऊपर। The Mohan Limited has an authorized capital of rupees 5 lakh divided into the 50,000 shares of 10 each. The company issued a prospectus invited application for 30,000 shares of 10 each at a premium of 2 per share. 10 रुपए का शेयर 2 रुपए प्रीमियम पे इशू किया, मतलब शेयर की वैल्यू कितनी होगी अपने पास, 12 रुपीज की। Payable as follows, on application 3, on allotment including premium. तो प्रीमियम की वैल्यू 2 रुपए है तो कैपिटल की वैल्यू कितना होगा इस 5 में, 3 रुपए का। फर्स्ट कॉल 2 रुपए, सेकंड एंड फाइनल कॉल के ऊपर 2 रुपए। एक बार टोटल करो क्या पूरी अमाउंट कॉल हुई या फिर नहीं हुई। 5 प्लस 3 8 प्लस 2 10 प्लस 2 12, पूरी अमाउंट कॉल हो गई। The company received application for 45,000 shares. कितने शेयर्स की एप्लीकेशन आई, 45,000 शेयर्स की। And pro rata allotment was made in respect of application of 40,000 shares. कहने का मतलब क्या है कि 5,000 शेयर्स हमने क्या कर दिए यहाँ पे, रिजेक्ट कर दिए। अब देखो इस क्वेश्चन में कोई रिक्वायरमेंट नहीं है भाई वो टेबल बनाने की, ठीक है। 45 थे, 40,000 इशू कर दिए, मतलब कि 40,000 के लिए जिसने अप्लाई किया उनको कितने शेयर्स इशू किए हमने, 30,000 शेयर्स हमने इशू किए, ठीक है। ये 45 हो गया और ये अपने पास 30,000 हो गया। अगर लिखना है तो बना लो टेबल, ऐसा कोई रिक्वायरमेंट है नहीं यहाँ पे। And the remaining applicants were rejected. Money overpaid on application was employed toward sum due on allotment. The calls were made. B to whom 300 shares were allotted failed to pay 2 calls. उसने किसी भी कॉल का पैसा नहीं दिया। बी के पास जो शेयर्स है 300। The company decided to forfeit these shares and subsequently were reissued fully paid for 9 per share. मतलब 10 रुपए का शेयर कितने में रीइश्यू किया इसने, 9 रुपए के अंदर। करना क्या है क्वेश्चन में, कैश बुक करना है, जर्नल एंट्रीज करनी है। कब हमें कॉल्स इन एरियर का अकाउंट ओपन करना है तब।
क्वेश्चन सिंपल है, दिखने में ही लेंदी है, करेंगे सोल्व, बहुत ईजी है ये। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, यहाँ पे कैश बुक लिखेंगे। क्या लिखेंगे? Cash book. अब जब हम कैश बुक कर रहे हैं तो बैंक से रिलेटेड सारी एंट्री किसके अंदर करनी है हमें? कैश बुक के अंदर करनी है, ठीक है। सो फर्स्ट एंट्री क्या होती है? Bank account debit to share application account, bank account debit to share application account. तो कितने शेयर्स इशू किए कंपनी ने? 30,000, लेकिन एप्लीकेशन कितने की आई भाई? 45,000 की। 45,000 मल्टीप्लाई बाई कितनी अमाउंट कॉल कर, कॉल कर रहे हैं एप्लीकेशन के ऊपर हम? 3 रुपए। 45,000 इंटू 3 कितनी अमाउंट हो जाएगी ये? अमाउंट हो जाएगी 1,35,000। उसके बाद ये हो गया। नेक्स्ट क्या आ जाएगा अपने पास? अब जो अपने पास रिजेक्ट हुए, कितने शेयर्स हमने रिजेक्ट कर दिए? 5000 शेयर्स हमने रिजेक्ट कर दिए, उसको क्रेडिट साइड लिख लेंगे कैश बुक में। क्या लिखेंगे? बाई शेयर एप्लीकेशन अकाउंट। कितने शेयर्स रिजेक्ट किए हमने? 5000 इंटू 3, 15,000 की अमाउंट हमने रिजेक्ट कर दी। अब हम अपने पास फर्स्ट एंट्री करेंगे। फर्स्ट एंट्री क्या रहेगी अपने पास? Share application account debit to share capital account to share allotment account. अच्छा, अब एप्लीकेशन में कितना लिखना है? 1,35,000 माइनस 15,000, कितना लिखेंगे यहाँ पे? 1,20,000, क्योंकि 5,000 शेयर्स हमने रिजेक्ट कर दिए, उसका पैसा माइनस करके लिखते हैं यहाँ पे। अब कैपिटल में कितने शेयर्स का ट्रांसफर करना है? 30,000 मल्टीप्लाई बाई 3 कितना हो जाएगा? 90,000। और एक्सेस कितना एडजस्ट किया हमने? 40 वालों को कितने शेयर्स दिए हमने? 30,000, मतलब 10,000 शेयर्स का हमने एडजस्ट किया। 10,000 इंटू 3 जो अलॉटमेंट पे चला गया 30,000 रुपीज, ठीक है। उसके बाद सेकंड एंट्री क्या आ जाएगी? Share allotment account debit to share capital account and to securities premium account and to securities premium account. अच्छा, कितने शेयर्स है अपने पास? 30,000 शेयर्स, कितना कॉल कर रहे हैं? 5 रुपए। 30,000 इंटू 5 रुपए कितना हो जाएगा? 1,50,000। अब इसके अंदर 30,000 के अंदर जो 5 रुपए थे उसमें 3 रुपए कैपिटल के, 2 रुपए किसके हैं? प्रीमियम के। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? Sixty thousand, sorry, ninety thousand and sixty thousand, ninety thousand and sixty thousand. Clear है? उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी bank account debit to share allotment account. Allotment में कितना पैसा आएगा? देखो ड्यू कितना 150, लेकिन ऑलरेडी कितना आ चुका है एक्सेस एप्लीकेशन पे 30,000। सो 1,50,000 माइनस 30,000 यहाँ पे कितना आ जाएगा? 1,20,000। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री करेंगे अब हम third, share first call debit.
To share capital account, share first call debit to share capital account. कितने शेयर्स हैं भाई, कितने शेयर्स हैं? 30,000 शेयर्स। कॉल कितना करेंगे फर्स्ट कॉल के ऊपर? 2 रुपए। सो 30,000 इंटू 2 कितनी अमाउंट हो जाएगी? 60,000 एंड 60,000। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी अपने पास बैंक अकाउंट डेबिट। अब देखो यहाँ पे कॉल्स इन एरियर का अकाउंट हमें ओपन करना है, तो यहाँ लिखेंगे bank account debit calls in arrear debit. हम एंट्री क्या करते हैं, मैं एंट्री लिख देता हूं, अभी मत लिखना आप लोग ये। Bank account debit calls in arrear debit, क्योंकि कॉल्स इन एरियर का अकाउंट हमें ओपन करना है। टू शेयर, क्वेश्चन ने बोला ना कॉल्स इन एरियर का अकाउंट हमें ओपन करके देना है यहाँ पे। Calls in arrear debit to share first call, यही एंट्री करते हैं हम। अमाउंट कितनी आएगी? 60,000। अच्छा एरियर कितना हो गया अपने पास? एरियर यहाँ पे आ गया कितने शेयर्स के ऊपर? 300 शेयर्स ऑफ बी, 300 मल्टीप्लाई बाई 2, 300 मल्टीप्लाई बाई 2, एरियर कितना हो जाएगा? नाइन सॉरी सिक्स हंड्रेड रुपी का एरियर आ जाएगा। तो बैंक में कितनी अमाउंट आएगी? 60,000 माइनस 600 मतलब 59,400 की। क्लियर है ये करने। अब हमें बैंक की एंट्री यहाँ पे नहीं करनी, बैंक की एंट्री हमें यहाँ पे नहीं करनी, कहाँ करते हैं यहाँ पे? Bank account debit to share first call account, और बैंक के अमाउंट आगे अमाउंट कितनी है? 59,400 रुपए के, इतना हो गया। अब यहाँ पे जो कॉल्स इन एरियर है वो वहां पे हमें बैंक में एडजस्ट नहीं करना, तो हमें इसकी जर्नल एंट्री करके दिखानी है और करनी ही है, ध्यान रखना भाई। मेरे पास बच्चों के कमेंट आएंगे, पूछेंगे सर ये एंट्री हमने यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर देते, नहीं करना भाई, यहीं पे ही रहेगी ये एंट्री, ठीक है, इस एंट्री को हमें यहीं पे ही रखना है। आगे देखो नेक्स्ट, अब हमें क्या करना है, सेकंड एंड फाइनल कॉल करना है 2 रुपए का, तो बिल्कुल सेम जैसा आपने ऊपर किया ना फर्स्ट कॉल का, बिल्कुल सेम वैसे ही जाएगा। Fifth entry share second and final call है, हाँ second and final call debit to share capital account, बस नाम चेंज है, बाकी सब कुछ सेम है, वही शेयर्स वही अमाउंट अपने पास 60,000 60,000। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी कॉल्स इन एरियर डेबिट, उतने ही शेयर्स के ऊपर एरियर है, उससे ज्यादा है ही नहीं। Calls in arrear debit to share second and final call, कितने शेयर्स के ऊपर एरियर है? 300 शेयर्स के ऊपर, 2 रुपए के हिसाब से, और यहाँ पे अमाउंट कितनी आ जाएगी? To share second and final call, कितनी अमाउंट आ जाएगी? 59,400 रुपये, मतलब बिल्कुल सेम है। यहाँ पे ना सिर्फ नाम चेंज हुआ है, बाकी कुछ फर्क नहीं पड़ा, उतने ही शेयर्स के ऊपर एरियर है और उतनी ही अमाउंट अपने पास आई है। अब हमने share second and final call तक की एंट्री कर ली, अब हमें क्या करना है, शेयर्स को फॉरफिट करना है, फॉरफीचर की एंट्री करेंगे। अब हम सेवेंथ एंट्री क्या आएगी, share capital account debit.
to share first call, नहीं फर्स्ट कॉल नहीं लिखना, हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, टू कॉल्स इन एरियर, क्या लिखेंगे, calls in arrear to share forfeiture account. कितने शेयर्स फॉरफिट करने, 300, पर शेयर की अमाउंट कितनी, 10 रुपए की, तो कितना हो जाएगा अपने पास 3000। कितनी अमाउंट पे नहीं की इन्होंने, इन्होंने कितनी अमाउंट पे नहीं की कॉल्स इन एरियर की, एक तो 600 रुपए यहाँ पे, एक 600 रुपए यहाँ पे, टोटल कितना एरियर आ गया 1200 रुपए का। तो इसने पेमेंट कितनी की, 3000 माइनस 1200, मतलब कि 1800 की इसने पेमेंट की है, जिसको हमने ट्रांसफर कर दिया कहाँ पे, फॉरफीचर में। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी बैंक अकाउंट डेबिट, री इशू की एंट्री करेंगे बैंक अकाउंट डेबिट। अब 10 रुपए का शेयर री इशू किया हमने कितने में, 9 रुपए के अंदर, सो एंट्री आ जाएगी bank account debit to share capital account, 300 multiply by 9, 2700, 300 share जो हमने फॉरफिट किए थे वो हमने री इशू कर दिए कितने रुपए के हिसाब से, 9 रुपए के हिसाब से, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी share forfeiture debit to capital, sorry share forfeiture account debit to share capital account. जो वो 1 रुपए था ना, देखो 9 रुपए तो हमने बैंक में डाल दिए, 9 रुपए तो हमने बैंक में डाल दिए, लेकिन 1 रुपए का हम डिस्काउंट भी तो दिखाएँगे ना, जिसे हम फॉरफीचर में लिखते हैं 300 एंड 300। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी share forfeiture debit to capital reserve, share forfeiture account debit to capital reserve. कितना ट्रांसफर कर देंगे, 1800 माइनस 300, 1500। डायरेक्ट माइनस क्यों किया, क्योंकि सारे के सारे शेयर्स क्या हो रहे हैं यहाँ पे, री इशू हो रहे हैं, सारे के सारे शेयर्स क्या हुए यहाँ पे, री इशू हुए, ठीक है। तो ये अपने पास आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। और कुछ पूछा था इस क्वेश्चन में, journal entry and the cash book, बस यही करना था। आप टोटल कर लो और बैलेंस देखो कितना आएगा, 1,35,000, 1,20,000, 59,400, 59,400 प्लस 2700, ये आ गया 3,76,500, 376500, यहाँ से माइनस करेंगे 15,000, बैलेंस बच जाएगा अपने पास 361500। क्या लिखेंगे यहाँ पे हम, यहाँ पे बाय बैलेंस सीडी 361500, ये आंसर हो गया कंप्लीट। चलो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 89, बहुत इजी क्वेश्चन है, देखो क्या करना है। ए लिमिटेड ने फॉरफिट किए 800 शेयर्स ऑफ 10 each issued at a 20% premium. कितने प्रीमियम में इशू किए, 20%, to be paid at the time of allotment. और प्रीमियम कब आएगा, अलॉटमेंट पे, लेकिन पेमेंट किसकी नहीं आई, फाइनल कॉल की नहीं आई। Out of this 600 shares were reissued as fully paid of 13 per share journalise. तो फर्स्ट एंट्री क्या आएगी अपने पास, share capital account debit.
सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट नहीं होगा क्योंकि सिक्योरिटी प्रीमियम आ रहा है अलॉटमेंट के ऊपर, एरियर किसके ऊपर है? First call, first and final call के ऊपर, फाइनल कॉल के ऊपर है। फाइनल कॉल के ऊपर कोई अपने पास सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं है, तो हम लिखेंगे to share final call account and to share forfeiture account. कितने शेयर्स है भाई अपने पास? 800 शेयर्स। कॉल्ड अप अमाउंट पूरे के पूरे 10 रुपए, मतलब कितना हो जाएगा? 8000। किसके पैसे नहीं दिए इसने? फाइनल कॉल के 2 रुपए नहीं दिए, 1600 एंड 800 बैलेंस कितना बचा? 8 रुपए, मतलब कि 6400 कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा? फोरफीचर के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। Second entry, bank account debit, bank account debit. हमने क्या किया? रीइश्यू कर दिया 600 shares fully paid up share 13 में रीइश्यू किया, मतलब 10 रुपए का शेयर कितने में रीइश्यू किया? 13 में। सिक्योरिटी प्रीमियम हो गया ना 3 रुपए का। To share capital account and to securities premium account. कितने शेयर्स रीइश्यू किए? 600। कितने में? 13 के हिसाब से। 600 इंटू 13 कितना आ जाएगा? 7800। 600 इंटू पर शेयर के अमाउंट कितने फुल्ली पेड? 10 रुपए, तो कैपिटल में कितना जाएगा? 6000 एंड 600 इंटू 3 कितना हो जाएगा अपने पास? 1800 यहाँ पे। उसके बाद थर्ड एंट्री आ जाएगी share forfeiture debit to capital reserve, share forfeiture account debit to capital reserve. तो अब कैपिटल रिजर्व में कितना ट्रांसफर करेंगे? कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करेंगे, देखो अपने पास कितनी अमाउंट आई? 6400। कितने शेयर्स के ऊपर आई? 800 शेयर्स के ऊपर। कितने रीइश्यू किए हमने? 600। तो सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा अपने पास? ये, ये आ जाएगा 4800। शेयर फॉरफीचर सेकंड एंट्री में डेबिट नहीं हुआ तो 4800 कंप्लीट कहां पे ट्रांसफर हो जाएगा? शेयर फॉरफीचर से कैपिटल रिजर्व में कितना ट्रांसफर हो जाएगा? 4800। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 90। क्या करना है इस क्वेश्चन में? बी लिमिटेड ने फॉरफिट किए 500 shares of 10 each issued at a 20% premium to be paid at the time of allotment for non payment of first call and the final call 2 rupee. अब जो अलॉटमेंट है वो कहाँ, सॉरी, जो प्रीमियम है वो कहाँ रहा है? अलॉटमेंट के ऊपर। अलॉटमेंट के ऊपर कोई एरियर है नहीं, मतलब सिक्योरिटी प्रीमियम हमें डेबिट नहीं करना। पहले फॉरफीचर की एंट्री कर लेते हैं। फर्स्ट एंट्री क्या आएगी? Share capital account debit to share first call to share final call, और जो भी बैलेंस पैसा बचा वो कहाँ चला जाएगा? फॉरफीचर के अंदर, टू शेयर फॉरफीचर अकाउंट। अच्छा, कितने शेयर्स फॉरफिट करने? 500 शेयर, कॉल्ड अप अमाउंट पूरी 10 रुपए की, 500 इंटू 10 कितना आ जाएगा? 5000 रुपीज। ठीक है, उसके बाद 500 इंटू दो रुपए फ-, तीन रुपए फर्स्ट कॉल के ऊपर नहीं आए, 500 इंटू 2 दो रुपए फाइनल कॉल के ऊपर, मतलब 1500 एंड 1000। अब बैलेंस कितना बचेगा? 5000 माइनस 2500, फॉरफीचर में कितना चला जाएगा? 2500 फॉरफीचर में चला जाएगा। अरे बैलेंस 5 रुपए तो आए ना हमारे पास, वो रुपए।
सेकंड एंट्री, अब रीइश्यू कितने किए, 300 शेयर्स रीइश्यू किए एज फुली पेड, मतलब 10 रुपए का शेयर रीइश्यू कर दिया 10 रुपए के अंदर ही, सही है ना, तो फॉरफीचर आएगा, सॉरी हाँ, ना तो शेयर फॉरफीचर आएगा ना ही सिक्योरिटी प्रीमियम आएगा। तो एंट्री क्या आ जाएगी, share capital account debit, bank account debit to share capital account, bank account debit to share capital account. कितने शेयर्स रीइश्यू किए आपने, 300 शेयर्स, कितने के हिसाब से, 10 रुपए के हिसाब से, और 10 ही फुल्ली पेड वैल्यू है, तो कितना आ जाएगा 3000 एंड 3000। उसके बाद third entry, share forfeiture debit to capital reserve, share forfeiture debit to capital reserve. कितना ट्रांसफर करेंगे भाई, ये देखो 2500 की अमाउंट है कितने शेयर्स के ऊपर, 500 शेयर्स के ऊपर। कितने रीइश्यू किया हमने, 300। सोल्व करेंगे तो कितना आएगा, 1500। फॉरफीचर डेबिट हुआ नहीं हुआ, तो ये कंप्लीट 1500 कहाँ चला जाएगा, कैपिटल रिजर्व के अंदर। फॉरफीचर डेबिट होके क्रेडिट क्या हो जाएगा, कैपिटल रिजर्व। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91। देखो क्या गिवन है, सी लिमिटेड ने फॉरफिट किए 300 shares of 10 each issued at 20% premium to be paid at the time of allotment और for non payment of allotment money of 4 per share, first call 3 and final call of 2 per share. जो प्रीमियम आना है वो किसके ऊपर आना है, अलॉटमेंट के ऊपर, और इसने अलॉटमेंट का ही पैसा नहीं दिया तो सिक्योरिटी प्रीमियम क्या होगा, डेबिट होगा। क्लियर है। तो पहले हम फॉरफीचर की एंट्री करेंगे। फॉरफीचर की एंट्री क्या आ जाएगी अपने पास, share capital account debit, securities premium debit to share allotment account. इसने अलॉटमेंट का पैसा नहीं दिया, अलॉटमेंट के ऊपर ही प्रीमियम आना था, तो प्रीमियम को भी हमने क्या किया, डेबिट किया, to share first call, to share final call and to share forfeiture account. देखो भाई कितने शेयर्स, 300 शेयर्स, कितनी अमाउंट आनी है अपने पास, 10 रुपए। फुल्ली कॉल्ड की, सॉरी शेयर्स के अपने पास फुल्ली कॉल्ड अप है, तो कितनी अमाउंट हो जाएगी यहाँ पे, 3000। प्रीमियम का कितना पैसा नहीं आया, 2 रुपए, कितना हो जाएगा, 600। ठीक है, अरे 10 का 20% प्रीमियम मतलब 2 रुपए, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट हो जाएगा अलॉटमेंट का कितना पे नहीं किया, 4 रुपए, 1200। उसके बाद 300 इंटू फर्स्ट कॉल के 3 रुपए नहीं आए एंड इस फाइनल कॉल के 2 रुपए नहीं आए, कितना हो जाएगा 900 एंड 600। 3600 माइनस 1200 माइनस 900 माइनस 600, तो बैलेंस कितना बच जाएगा अपने पास, 900। देखो ऐसे कर लो, इन दोनों का टोटल करो और इनको माइनस कर दो टोटल करके, तो बैलेंस कितना बच जाएगा, 900। अगर ऐसे नहीं करना तो देखो 10 प्लस 2 कितना हो गया, 12। 12 में से इन तीनों का टोटल माइनस कर दो, कितना बनेगा, 9। तो 12 माइनस 9 मतलब कि 3 रुपए, to share forfeiture account 900। उसके बाद नेक्स्ट एंट्री आ जाएगी।
सेकंड, आउट ऑफ दिस उसमें से 200 वर reissued as fully paid up at a discount of 3 per share. कितने शेयर्स रीइश्यू किए? 200। डिस्काउंट क्वेश्चन ने खुद ही बताया। और डिस्काउंट की अमाउंट को हम कहां ट्रांसफर करते हैं? शेयर फॉरफीचर के अंदर। तो एंट्री क्या बनेगी? Bank account debit, share forfeiture account debit to share capital account. देखो अब 200 शेयर्स रीइश्यू करने एट ए डिस्काउंट ऑफ 3, और फुल्ली पेड वैल्यू कितनी है शेयर की? 10 रुपए। 10 रुपए का शेयर 3 रुपए डिस्काउंट पे गया तो रीइश्यू प्राइस कितना हुआ? 7 रुपी का। ये आ जाएगा 1400, 200 इंटू 3 कितना हो जाएगा? 600, और फुल्ली पेड वैल्यू कितनी है? 10 रुपए की, तो मल्टीप्लाई बाय 10 करेंगे कितना आ जाएगा? 2000। उसके बाद third entry share forfeiture account debit to capital reserve. अब कैपिटल रिजर्व में कितना ट्रांसफर करेंगे? कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करेंगे हम, देखो अमाउंट कितनी है अपने पास फॉरफीचर की? 900। कितने शेयर्स के ऊपर है ये? 300। रीइश्यू कितने किए हमने? 200। तो सोल्व करेंगे तो कितना आएगा? 600। अच्छा 600 आया और डेबिट भी कितना करना है? 600। 600 माइनस 600 तो कैपिटल रिजर्व में जाएगा 0। एक मिनट रुको, आंसर चेक करने दो। ठीक है, यही है। कैपिटल रिजर्व में क्या अमाउंट जाएगी अपने पास? नील, 0 जाएगा। इस क्वेश्चन में कैपिटल रिजर्व में कुछ भी नहीं जाएगा, तो ये अपने पास आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 92, आज का लास्ट क्वेश्चन है। देखो एक्स लिमिटेड ने फोरफीट किए 800 shares of 20 each issued at a premium of 2 per share to Mahesh, 18 called up. Amount called up कितनी है? सिर्फ 18 रुपीज की। On which he did not pay the first call of 4 out of these 300 shares were reissued at 15 per share, 18 paid up, journalize. हमें क्या करना है? जर्नल एंट्रीज करनी। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन, देखो कैसे करेंगे। First share capital account debit, security premium debit होगा या नहीं? नहीं होगा। सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट यहां पे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा भाई? Because he did not pay the first call of 4। उसने फर्स्ट कॉल के चार्ज नहीं दिए और फर्स्ट कॉल के ऊपर प्रीमियम नहीं है। प्रीमियम अगर नहीं बोला तो हम किसके ऊपर मेंशन करते हैं? अलॉटमेंट के ऊपर। Share capital account debit to share first call account and to share forfeiture account. Eighteen, sorry, 800 shares amount called up कितनी? 18। 800 शेयर्स कितनी पेमेंट नहीं की फर्स्ट कॉल किसने? 4 रुपए की। 1800 जो, तो जो बैलेंस बचेगा 18 माइनस 4, 14 रुपी, वो कहां चला जाएगा? फॉरफीचर में। सो 800 इंटू 18 कितना आ जाएगा? 14,400। 800 इंटू 4 कितना हो जाएगा? 3200। एंड 1800 इंटू 14 कितना आ जाएगा अपने पास? 11,200। क्लियर है? Second, bank account debit.
Bank account debit. अब हमने क्या करना है, शेयर्स को रीइश्यू करना है। 300 शेयर्स को रीइश्यू करेंगे 15 में। कॉल्ड अप अमाउंट या फिर पेड अप अमाउंट कितनी है, 18 रुपीज की, तो 3 रुपए का क्या हो गया, डिस्काउंट हो गया। और डिस्काउंट को हम कहाँ लिखते हैं, शेयर फॉरफीचर के अंदर। तो bank account debit, share forfeiture account debit to share capital account. 300 shares multiply by कितने में रीइश्यू किया, 15 में, तो कितनी अमाउंट हो जाएगी, 4500। पेड अप अमाउंट कितना बताया, 18 रुपी का, 300 इंटू 18 कितना आ जाएगा, 5400। एंड 300 इंटू 3 का क्या हो गया, डिस्काउंट हो गया, 900 आ जाएगा अपने पास शेयर फॉरफीचर के अंदर। उसके बाद थर्ड एंट्री हो जाएगी share forfeiture account debit to capital reserve. तो कैपिटल रिजर्व में कितना ट्रांसफर करेंगे हम, हम कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करेंगे कितनी अमाउंट है, 11,200। कितने शेयर्स के ऊपर है, 800 शेयर्स के ऊपर। रीइश्यू कितने की है, 300। सोल्व करो भाई कितना आएगा, अमाउंट आ जाएगी 4200 की। 4200 में से रीइश्यू पे लॉस कितना आ गया, 900 का। सो 4200 माइनस 900 कितना बैलेंस बच जाएगा, बैलेंस बच जाएगा 3300 का बैलेंस। और ये कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, कैपिटल रिजर्व के अंदर ये अमाउंट ट्रांसफर हो जाएगी। तो एंट्री क्या बनेगी, share forfeiture to capital reserve 3300। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। यहाँ पे हमने कंप्लीट किया। ये कौन सा क्वेश्चन था अपने पास, ये था क्वेश्चन नंबर 92। ठीक है, 92 तक कवर हो गए। मैक्स टू मैक्स 5 से 6 वीडियो और लगाएंगे और ये चैप्टर भी अपना कंप्लीट हो जाएगा। क्लियर है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with the next question, question number 93। Thank you.